हेलो स्टूडेंट्स, मेरे चैनल LFD hindi tutorial में आपका स्वागत है। आज मैं कक्षा 11 हिंदी अनिवार्य के स्टूडेंट्स के लिए डायरी लेखन से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर आई हूँ, जो आपकी आने वाली परीक्षा की दृष्टि से आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। इन प्रश्नों को पढ़ाने से पहले मैं आप सभी से कहना चाहूँगी कि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मेरे आने वाले हर नए वीडियो का लाभ सबसे पहले आपको मिल सके। आइए पढ़ते हैं डायरी लेखन से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। पहला प्रश्न है, डायरी की परिभाषा लिखिए। इसका उत्तर है, डायरी हिंदी गद्य की सर्वाधिक सशक्त विधा है। डायरी लेखन एक उत्कृष्ट कला भी है। हिंदी साहित्य कोश में डायरी की परिभाषा इस प्रकार से दी गई है। सीमित अर्थ में वह कॉपी, नोटबुक या वह पुस्तिका डायरी है जिसमें हर रोज दैनिक घटनाओं या दिन भर किए गए कार्यों का लेखा जोखा रखा जाए। पर प्रचलित अर्थ में डायरी दैनिक व्यापारी घटनाओं का ब्यौरा है। डायरी में लोग अपने थोड़े या सब अनुभवों तथा निरीक्षणों का विवरण रखते हैं। हमारा अगला प्रश्न है, डायरी लेखन के इतिहास पर एक टिप्पणी लिखिए। इसका उत्तर है, डायरी लेखन का इतिहास काफी लंबा है। हिंदी साहित्य के कई बड़े-बड़े रचनाकारों ने भी डायरी लेखन कार्य किया है। हिंदी के प्रयोगवादी कवि गजानन माधव मुक्तिबोध ने एक साहित्यिक डायरी लिखी। एनी फ्रैंक द्वारा लिखी गई डायरी भी काफी चर्चित रही है, काफी प्रसिद्ध रही है। इसी प्रकार से डॉक्टर रघुवंश की हरी घाटी, राम वृक्ष बेनीपुरी की पैरों में पंख बांधकर, राहुल सांकृत्यायन की रूस में 25 मास डायरियां भी काफी चर्चित रही हैं। इस प्रकार डायरी हमारे व्यक्तिगत अनुभवों तथा विचारों के चिंतन का लेखा जोखा है। अगला प्रश्न है, डायरी लेखन में हमें किस प्रकार की भाषा शैली का प्रयोग करना चाहिए? इसका उत्तर है, डायरी लेखन में हमें अभिव्यक्ति प्रधान तथा हृदय के भावों से युक्त भाषा को प्राथमिकता देनी चाहिए। हमें डायरी लेखन में बनावटी भाषा का प्रयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए। डायरी लेखन में हमें इस बात का ध्यान नहीं रखना चाहिए कि भाषा कितनी शुद्ध है और शैली कितनी सौंदर्यात्मक। हमें अपने मन के भावों को ही डायरी लेखन में लिखना चाहिए।
अगला प्रश्न है, डायरी लेखन की उपयोगिता अर्थात उसके महत्व को समझाइए। इसका उत्तर इस प्रकार से है, डायरी लेखन की उपयोगिता इस बात से है कि हम डायरी लेखन में अपने दैनिक जीवन की घटनाओं को लिपिबद्ध लिखते हैं। डायरी की साहित्यिक, सामाजिक एवं सांस्कृतिक उपयोगिता भी मानी जाती है। डायरी एक प्रकार से व्यक्ति का अपने ही साथ स्थापित होने वाला संवाद होता है। डायरी के अंदर हम अपने जीवन में घटित होने वाली घटनाओं को सुरक्षित रख सकते हैं। डायरी लेखन का महत्व इस दृष्टि से भी है कि हम किसी भी प्रकार बंधन से मुक्त होकर स्वतंत्र रूप से अपने विचारों का उल्लेख डायरी में कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, डायरी लेखन क्यों आवश्यक है? इसका उत्तर है, डायरी लेखन हमारे लिए इसलिए आवश्यक है क्योंकि हम डायरी के माध्यम से जिन बातों को किसी दूसरे व्यक्तियों के सामने नहीं कह सकते, उन्हें हम डायरी के पन्नों पर अंकित करके स्वयं को सुना डालते हैं। ऐसा करके हम अपनी यादों को इस तरह रिकॉर्ड कर लेते हैं जिन्हें जीवन में कभी भी पलटकर छू सकते हैं। डायरी लिखना अपने जीवन की घटित घटनाओं की कहानी कहने का एक तरीका है, जो हमें आने वाले दिनों में उन क्षणों को पुनः जीने का अवसर देता है। अगला प्रश्न है, डायरी लिखते समय हमें किन किन बिंदुओं पर विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए? इसका उत्तर इस प्रकार से है, डायरी लेखन करते समय हमें कुछ महत्वपूर्ण बातों का ध्यान रखना चाहिए जो इस प्रकार से है। सबसे पहली बात है, डायरी बिल्कुल निजी वस्तु है, अतः हमें यह मानकर डायरी लिखना चाहिए कि वह किसी और के द्वारा नहीं पढ़ी जाएगी। दूसरी डायरी लेखन में हमें दूसरी बात यह ध्यान में रखना चाहिए, डायरी में अपने दिन भर की घटनाओं, मुलाकातों, ख्यालातों, अनुभवों में से कौन सी आपको डायरी में लिखने लायक लगती है, यह विचार करने के बाद ही उन्हें लिखना चाहिए। इसके बाद डायरी की भाषा बनावटी ना हो तथा शैली स्वाभाविक हो। डायरी परिष्कृत और मानक भाषा शैली में नहीं लिखी जानी चाहिए, बल्कि डायरी को एक निजी वस्तु मानकर लिखना चाहिए। डायरी में लेखन शैली, विषय वस्तु चयन में निजी व्यक्तित्व की छाप होनी चाहिए। डायरी हमारे निजी जीवन की घटनाओं का लेखा जोखा होने के साथ साथ हमारी भावनात्मक प्रतिक्रियाओं का भी लेखा जोखा है। इन्हें हम किसी दूसरे के लिए नहीं, स्वयं के लिए शब्दबद्ध करते हैं।
अगला प्रश्न है, डायरी व्यक्तिक रचना तथा हमारी सबसे अच्छी दोस्त है, इस कथन को स्पष्ट कीजिए। इसका उत्तर इस प्रकार से है, डायरी एक व्यक्तिक रचना है, क्योंकि डायरी किसी और के लिए नहीं, स्वयं के लिए लिखी जाती है। यह निजी स्तर पर घटित घटनाओं का लेखा जोखा है। डायरी एक तरह का व्यक्तिगत दस्तावेज़ है। डायरी अपने साथ एक अच्छी दोस्ती स्थापित करने का एक सबसे सुंदर माध्यम है। डायरी से हमें, डायरी से हम जीवन की बीती हुई घटनाओं, गतिविधियों तथा विचारों से अवगत होते हैं। अतः डायरी हमारी सबसे अच्छी दोस्त है। प्रिय विद्यार्थियों, आज का डायरी लेखन से संबंधित ये टॉपिक मेरा यहीं पर समाप्त होता है। आज का मेरा ये टॉपिक यदि आप लोगों को पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए। साथ ही आपके जो फ्रेंड्स हैं जो परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं उनके साथ इसे शेयर कीजिए। और जो नए स्टूडेंट्स हैं उन सभी से मैं कहना चाहूँगी कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।